हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे चैनल learnbiology में। डियर फ्रेंड्स, आज हम angiosperm प्लांट में फ्रूट्स के जो फर्स्ट पार्ट को हम डिस्कस कर चुके हैं पहले वीडियो में, उसी के सेकंड पार्ट को डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम फर्स्ट पार्ट में कुल थर्टी थ्री क्वेश्चंस मतलब तैंतीस प्रश्नों को अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं। जहाँ ज़रूरी हुआ है, जहाँ भी एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत पड़ी है, वहाँ मैंने उनको अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है अब तक तो उसको वॉच ज़रूर करिए। और आज हम उसके आगे के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। इसमें भी अप्रॉक्स थर्टी थर्टी फाइव questions होंगे इंक्लूडिंग दोनों वीडियोस को मिला करके देखें तो कम से कम हम सिक्सटी फाइव क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, जो कि अपने आप में पूरी तरह से आपको फ्रूट्स का ओवरव्यू मिल जाएगा। आप काफ़ी हद तक या यूँ कहूँ पूरी तरह से उसको समझ जाएंगे। बस पूरे जो भी एक्सप्लेनेशन दिया है उसको अच्छे से देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट नहीं मतलब इस वीडियो के अकॉर्डिंग हम थर्टी थ्री क्वेश्चंस को सॉल्व कर चुके थे। जो क्वेश्चन था what do you eat in coconut, तो जो इसका राइट आंसर था वो इंटायर सीड, कोकोनट में इंटायर सीड खाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty four, the fruit is a nut in, nut जो कि एक एकाइनियल fruit का टाइप है, उसमें से बताना है जो ये चार एग्जाम्पल दिए गए हैं इनमें से कौन नट है। तो एनाकार्डियम मतलब कि काजू, काजू नट का एग्जाम्पल है। तो right answer is option B Anacardium. और याद रखिएगा जो नट हैं, नट होते हैं ये बाइकार्पलरी ओवरी से डेवलप होते हैं और superior ovary, sorry bicarpellary, bicarpellary और सुपीरियर ओवरी होती है इनमें और वन सीडेड होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The edible part in bottle gourd is, अगर बॉटल गार्ड का आपको मतलब नहीं पता है तो मैं बता दूं, बॉटल गार्ड का मतलब है लौकी। लौकी में क्या खाया जाता है? तो right answer is option C mesocarp and endocarp, option C mesocarp and endocarp. और बॉटल गार्ड किसका एग्जाम्पल है? ये बॉटल गार्ड फैमिली कुकरबिटेसी का एग्जाम्पल है। फैमिली कुकरबिटेसी कहने का मतलब कि ये पेपो है, पेपो फ्रूट्स हैं। ये फ्लैशी fruit में इनको पेपो की कैटेगरी में रखा गया है, जो कि मल्टीकार्पलरी सिनकार्पस होते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख दूँ, ये बॉटल गार्ड है, ये पेपो fruit है। एक मिनट, बॉटल गार्ड ये पेपो fruit है। राइट आंसर तो अब इसका मीजोकार्प एंड एंडोकार्प। और एक कुकरबिटेसी फैमिली, कुकुरबिटेसी जितने भी गर्मियों में आने वाले फ्रूट्स हैं, जैसे खरबूजा हो गया जिसे मस्क, मस्क मेलन कहते हैं, वाटरमेलन, कद्दू, तरोई, खरबूजा, ये सभी इसके पेपो के एग्जाम्पल हैं और कुकरबिटेसी फैमिली से बिलोंग करते हैं। तो right answer is option C. Next question, one chamber and one seeded fruit develop from bicarpellary inferior ovary often with persistent pappus is called. आपको बताना है कि ये जो परसिस्टेंट पेपस कंडीशन होती है ये किस में होती है। तो इसका जो राइट आंसर है थर्टी सिक्स का वो है सिप्सेला। सिप्सेला में पेपस कंडीशन होती है। पेपस कंडीशन कहने का मतलब है एक पेपस हेयरी स्ट्रक्चर क्रिएट होता है। सपोज that ये है, तो इसमें ऐसे से हेयरी स्ट्रक्चर क्रिएट हो, हो जाते हैं जिन्हें हम पेपस कहते हैं। और ये हमें देखने को मिलता है कंपोजिटी फैमिली में। कंपोजिटी फैमिली जिसका एग्जाम्पल क्या है, सनफ्लावर। सनफ्लावर हो गया, गेंदा हो गया, ये सब कंपोजिटी फैमिली के एग्जाम्पल हैं। तो right answer is option D. Next, etaerio of achene is. Etaerio of achene क्या है? तो राइट आंसर है ऑप्शन ए फ्रेगेरिया। फ्रेगेरिया क्या है? स्वीट बेरी है और sweet berry is the example of etaerio of achene. Etaerio का मैंने आपको मतलब बताया था, मतलब पुंज, एग्रीगेट fruit. नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Pepo fruit is generally found in. अभी मैंने ऊपर एक्सप्लेन किया, इसलिए मैं कह रही हूँ कि अगर आपने फर्स्ट पार्ट नहीं वॉच किया है तो उसको ज़रूर वॉच करिएगा, आपको बहुत हेल्प करेगा इस वाले वीडियो में। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी कुकरबिटेसी। मैंने अभी बताया जितने भी पेपो fruit हैं वो कुकरबिटेसी फैमिली में आते हैं। देखिए आप चीज़ों को रिलेट करते हुए चलेंगे तो बेहतर तरह समझ पाएंगे। और बाकी तो आप जानते हैं कि फैमिली अपने आप में बहुत डर लगता है फैमिली को पढ़ने में, आ, क्योंकि बहुत टफ, बहुत टफ हो जाती है। और टफ इसलिए नहीं होती हैं कि आ, हमें चीज़ें उसमें कुछ कठिन लग रही हैं, एक साथ इतनी सारी चीज़ों को याद रख पाना मुश्किल होता है। अगर सिंगल सिंगल पढ़नी हो तो शायद वो इतनी मुश्किल नहीं होंगी, आप एक फैमिली याद कर लेंगे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जब आपको सात आठ फैमिली एक साथ ध्यान रखनी है और उनके एग्जाम्पल भी ध्यान रखने हैं तो ये बड़ा मुश्किल हो जाता है। इसलिए कोरिलेट करके आप चीज़ों को पढ़ते चलेंगे तो आपको इतनी दिक्कत नहीं होगी। जैसे पेपो fruit मैंने अभी बताया कि जितने भी गर्मी में आने वाले फ्रूट्स हैं, जैसे लौकी हो गया, तुरई, कद्दू, फिर वाटरमेलन, खरबूजा, खीरा, ये जितने भी हैं ये सब पेपो फ्रूट्स हैं। और ये किससे बिलोंग करते हैं? कुकरबिटेसी फैमिली से बिलोंग करते हैं। तो right answer is option B, family Cucurbitaceae.
Next, drupe is recognised by, हमेशा याद रखिएगा ड्रूप में स्टोनी इंडोकार्प होता है। ड्रूप का एग्जाम्पल है मैंगो, कोकोनट, ये ड्रूप की एग्जाम्पल है। मैंगो के जो आप शीट देखते हैं उसके ऊपर जो कवरिंग होती है स्टोनी इंडोकार्प होता है वो। तो right answer is option B stony endocarp. एक minute, right answer is option B stony endocarp. Next पे चलते हैं question number forty, the pistacia nut fruit is. Pistacia nut fruit क्या है? पिस्टेशिया नट का मैं बता दूं, मतलब आप पिस्ता समझ लीजिए, पिस्ता ही का ही एक टाइप है। तो ये पिस्टेशिया नट जो है ये क्या है, आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसका जो राइट आंसर है वो option B drupe. Next question पे चलते हैं। The pineapple fruit is an example of. Pineapple का जो fruit है वो किसका एग्जाम्पल है? मैंने इसको अच्छे से एक्सप्लेन किया था कल के वीडियो में। तो इसका जो राइट आंसर है option A sorosis. Option A sorosis. मैंने बताया था उसमें कि जितने भी प्लांट्स मतलब जिनका इन्फ्लोरेसेंस होता है या फिर जो फ्रूट्स होते हैं वो स्पाइक और कैटकिन, स्पिडेक्स, स्पाइडेक्स सॉरी, इस तरह के इन्फ्लोरेसेंस से डेवलप होते हैं, वो सोरोसिस में रखे गए हैं, जिसका एग्जांपल है पाइनएप्पल हो गया, सैतुस हो गया और कटहल हो गया, ये तीनों इसके एग्जाम्पल हैं। तो इस चीज़ को याद रखिएगा। Next, Annona squamosa is. Annona squamosa क्या है? तो इसका जो राइट आंसर है फोर्टी टू का एटेरियो ऑफ बेरीज। एनोना स्क्वेमोसा जो है ये कस्टर्ड एप्पल का एग्जाम्पल है, सॉरी कस्टर्ड एप्पल का साइंटिफिक नेम है एनोना स्क्वेमोसा। नेक्स्ट है the edible part of pomegranate is. Pomegranate में एडिबल पार्ट है, तो इसका जो राइट आंसर है फोर्टी थ्री का वो है फ्लैशी टेस्टा। पोमीग्रेनेट मतलब अनार, अनार के जो fruit होता है अनार का, कुछ ऐसा अनार होता है, अनार के fruit में जो उसके बीज होते हैं वही फ्लैसी टेस्टा हैं, जूसी होते हैं, उन्हें ही खाया जाता है। तो याद रखिएगा अनार में, पोमीग्रेनेट में फ्लेसी, फ्लैसी टेस्टा को खाया जाता है। Right answer is option D. Next, Edible part of apple is, right answer इसका क्या है? फ्लैसी थैलेमस। एप्पल में फ्लैसी थैलेमस को खाया जाता है और ये फॉल्स fruit है। The most important food are derive from, जो फूड है मोस्ट इंपॉर्टेंट फूड किससे ड्राइव किए जाते हैं? Fruits. Right answer is option B. Fruits are formed in, fruits किसमें? आप जानते हैं ये सबका angiosperm से कोई लेना देना नहीं है, इन सबको आप पहले ही हटा देंगे, बचा आपके पास Brassica. Right answer is option D. Next, siliqua fruit is usually found in the family. Siliqua fruit किस फैमिली से बिलोंग करता है? तो जो सिलिकुआ है इसका एग्जाम्पल है मस्टर्ड, और मस्टर्ड किससे? क्रूसीफेरी फैमिली से बिलोंग करता है। तो right answer is option C. Next question पे चलते हैं। When pericarp, when pericarp remain fused with testa, जब पेरिकार्प टेस्टा के साथ फ्यूज्ड होती है आ, तो इस कंडीशन को क्या कहते हैं? Caryopsis. Right answer is option A, caryopsis. Caryopsis के एग्जाम्पल मैंने आपको बताए, वीट, राइस, मेज, ये किसके कैरियोप्सिस के एग्जाम्पल हैं। Fruit of fruit of mango is, mango का fruit क्या है? ये ड्रूप है। Right answer is option D. Next question पे चलते हैं। मलबेरी इज ए, मलबेरी सैतुस कहते हैं मलबेरी को, और ये किसका एग्जाम्पल है? तो याद रखिएगा मलबेरी कंपोजिट fruit का एग्जाम्पल है। मलबेरी हो गया और अनानास सटाइवस हो गया, मतलब अनानास हो गया या कटहल हो गया, ये सभी आ, इसके सॉरी कहाँ कंपोजिट fruit के, सॉरी कंपोजिट fruit के एग्जाम्पल हैं। Right answer is option B. Caryopsis differ from achene in beginning. अभी हमने देखा कैरियोप्सिस की जो क्वालिटी है वो यही कि टेस्टा फ्यूज्ड विथ पेरिकार्प। तो right answer is option A, testa fused with pericarp. Next, if fruit developing from a complete inflorescence is called, जो कंप्लीट इन्फ्लोरेसेंस से डेवलप होते हैं उन्हें हम कंपोजिट fruit कहते हैं। Right answer is option A. और नेक्स्ट है the pair which is correctly matched among the following. तो इन्होंने फिक्स आइकोनस, सनफ्लावर एम्फीसर्का नहीं है, सनफ्लावर अभी मैंने बताया। सनफ्लावर किसका? सिप्सेला, सिप्सेला का एग्जाम्पल है। टमाटो क्या है? बेरी है। मैंगो ड्रूप है। तो करेक्टली मैच क्या है? फिक्स आइकोनस मतलब अंजीर, साइकोनस से करेक्टली मैच है। Next, rice fruit is a, अभी बताया, right answer is option C, caryopsis.
Next question, a false fruit develop from, false fruit कैसे डेवलप होते हैं? अदर देन ओवरी, मतलब ओवरी को छोड़ करके प्लांट के या फ्लावर के और दूसरे पार्ट से, तो some other floral parts. Right answer is option C, some other floral parts. A siliqua fruit develop from, जो सिलिकुआ fruit है वो डेवलप होता है। सिलिकुआ कहने का मतलब है कहाँ बात हो रही है क्रूसीफेरी या फिर ब्रेसी, ब्रेसिकेसी फैमिली की, मतलब बात हो रही है यहाँ पे मस्टर्ड की। तो ये डेवलप होते हैं बाइकार्पलरी ओवरी से। तो right answer is option B, bicarpellary ovary. Siliqua याद रखिएगा, इसका एग्जाम्पल है मस्टर्ड, ब्रेसिकेसी फैमिली, ब्रेसिकेसी को ही क्रूसीफेरी कहते हैं। Which one of the following is fruit, इनमें से कौन सा fruit है? Ginger, radish, sweet potato and ladies finger. तो राइट आंसर इसका जो है वो लेडीज फिंगर क्या है, fruit है, बाकी सब वेजिटेबल्स और स्टेम है। तो right answer is option A, sorry D, ladies finger. The fruit that develop from monocarpellary ovary और multicarpellary syncarpous ovary of a single flower is, इस तरह के फूल को जो कि मोनोकार्पलरी ओवरी से सिनकार्पस कंडीशन से डेवलप हो रहा है, जिसमें सिंगल फ्लावर की ओवरी पार्टिसिपेट करी, इस तरह के फ्रूट्स को सिंपल फ्रूट्स कहते हैं। Which is the false fruit among the following, अभी बताया apple is a false fruit जो कि अदर देन ओवरी मतलब और दूसरे पार्ट फ्लोरल पार्ट से डेवलप होते हैं, मतलब थैलेमस से डेवलप होते हैं। Next, the apple fruit is called as false fruit because, तो इसका जो राइट आंसर है option B, its actual fruit is located within edible fleshy thalamus. In Tamarindus the type of fruit is, Tamarindus का मतलब है इमली, ये किसका टाइप है? लोमेंटम का। इमली हो गया, बबूल की फली हो गई और मूंगफली हो गई, ये सब किसके एग्जाम्पल हैं? लोमेंटम के। The coconut fruit, sorry in coconut fruit the edible part is, मैंने इसका एक अच्छा सा एक्सप्लेनेशन कल के एक वीडियो में दिया था कि जब आपके पास दो तरह के मतलब कि आप दो तरह से इस क्वेश्चन को देख सकते हैं एग्जाम में। एक कंडीशन जिसमें आपको सिर्फ कोकोनट में एडिबल पार्ट पूछा जाएगा और एक कंडीशन जिसमें आपसे कोकोनट fruit में एडिबल पार्ट पूछा जाएगा। क्वेश्चन आप, सॉरी ऑप्शन आपके पास यही चार होंगे लेकिन आंसर बदल जाएगा।
जो जब कोकोनट की बात करेंगे, मैं फिर से यहाँ पे एक्सप्लेन कर देती हूँ, जब कोकोनट, केवल कोकोनट की बात करेंगे तो उस टाइम पे याद रखिएगा हम बात की जा रही है जो कच्चा नारियल होता है जिसमें पानी होता है, तो जो पानी है उसका वो फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म है। तो जो केवल कोकोनट fruit में हम जो खाते हैं वो एंडोस्पर्म होता है, मतलब जो खाने वाला पार्ट होता है। लेकिन जब कोकोनट fruit की बात की मतलब एक fruit का मतलब होता है कि ओवरी पक चुकी है, मतलब राइपेंड ओवरी है, मैच्योर है, तो उस स्थिति में जो एडिबल पार्ट होगा कोकोनट fruit का वो क्या होगा, एंडोकार्प होगा। तो इसका जो राइट आंसर है option A, endocarp. Next, the fruit of coconut is, coconut का fruit क्या है? मैंने पहले भी एग्जाम्पल में बताया था कि ये एक ड्रूप है जिसके एग्जाम्पल है मैंगो हो गया, कोकोनट हो गया, ये ड्रूप के एग्जाम्पल है। Which is not a fruit, इनमें से कौन सा fruit नहीं है? ओनियन, बल्ब ऑफ ओनियन, ये fruit नहीं है, बाकी सभी फ्रूट्स हैं। Right answer is option A. Next question, नाशपाती और pear fruit is called as false fruit. इसका भी जहाँ पर भी फॉल्स कंडीशन आ जाए तो आप बिना ज़्यादा सोचे बस ये ढूंढिएगा कि किस में थैलेमस आ रहा है और उसको टिक करिएगा। पढ़ ज़रूर लीजिएगा पूरा ऑप्शन, पता चला थैलेमस के आगे कुछ और लिखा है, कुछ और ही टिक कर दिया, मतलब एक आपके पास एक क्लू रहेगा ऑप्शन को टिक करने का। तो इसका जो इसका राइट आंसर है वो the thalamus is edible and encloses the actual fruit. The fruit developing from hypothedium, sorry hypanthodium, hypanthodium inflorescence is called. ऐसे fruit जो हाइपेंथोडियम इन्फ्लोरेसेंस से डेवलप होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? साइकोनस हाइपोथेंडियम जो इन्फ्लोरेसेंस होता है वो कुछ इस तरह का होता है। इसमें थ्री टाइप के जो फ्लावर हैं वो देखने को मिलते हैं, male flower, normal female flower, gall flower. और एक चीज़ याद रखिएगा, जो मेल फ्लावर होता है वो हमेशा जो ये होल है उसके पास में रहते हैं। Next, in wood apple wheat, wood apple में क्या खा, खाने वाला पार्ट है? तो वुड एप्पल में मेसो कार्प एंड एंडोकार्प खाया जाता है। वुड एप्पल मतलब बेल।
तो right answer is option, sorry, option C, bell, sorry, mesocarp and endocarp. The edible part of lemon fruit is, जितने भी सिट्रस fruit हैं, ऑरेंज, लेमन और भी जो भी एग्जाम्पल है सिट्रस fruit के, उनमें हमेशा इसका एंडोकार्पिक हेयर्स खाए जाते हैं, एंडोकार्पिक फ्लैशी हेयर्स। तो right answer is option B, endocarpic fleshy hairs. तो ये थे सिक्सटी एट क्वेश्चंस टोटल मिला करके। आज I think sixty five मतलब थर्टी फाइव क्वेश्चंस अप्रॉक्स सॉल्व किए हमने इस वीडियो में। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, काफ़ी हद तक आपने fruit की चीज़ों को क्लियर किया होगा, fruit में fruit को काफ़ी हद तक समझ पाए हैं। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपके कुछ जो भी कन्फ्यूजन्स हों या जो भी क्वेरीज हों, कमेंट ज़रूर करके बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।